हेलो डियर लर्नर, मैं स्वरा पंडित आप लोगों को मेरे channel time to travel with bioscience में स्वागत करती हूँ। तो हम लोग किसके बारे में पढ़ रहे थे? KINGDOM ANIMALIA के बारे में। KINGDOM ANIMALIA में हम लोगों ने इंट्रोडक्शन पार्ट अच्छे से कंप्लीट किया, इसका कैसे होते हैं सॉलिटरी, ग्रिगेरियस और कॉलोनियल, ये सारे हमने इसके जो जनरल फीचर्स होते हैं एनिमल्स के वो कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हम लोगों ने on the basis of habitat classify और level of organisation, body plan और सिमेट्री, ये सारे हम पार्ट हम लोगों ने चार पार्ट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं इस मोड पर एनिमल का डिवीजन कैसे होता है। ओके, तो आज हम लोग कंप्लीट करेंगे on the basis of coelom. Coelom के बेस पर, body cavity के आधार पर एक एनिमल कैसा होता है। जैसे कि body cavity मतलब बॉडी में स्पेस, ओके, स्पेस क्या वर्क करता है उसके बारे में हम लोग अच्छे से पढ़ने चल रहे हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है। तो ये सारे पार्ट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन के आधार पर, इसके बाद ऑर्गन सिस्टम के आधार पर, लेवल ऑफ बॉडी प्लान के आधार पर, ब्लाइंड सैक, ये सारे पार्ट हम लोग अच्छे से कंप्लीट करते हैं। प्रोटोस्टोमियम क्या होता है, on the basis of symmetry हम लोगों ने अच्छे से कंप्लीट किया। सिमेट्री तो मैंने बहुत डिटेल में बताया आप लोगों को कि सिमेट्री क्या होता है, रेडियल सिमेट्री क्या होती है, बाइलेटरल सिमेट्री क्या होती है। इसके बाद फिर ये अच्छे से मैंने एक एक animals को डिटेल में बताया। तो आज हम लोगों का जो टॉपिक है वो है on the basis of nature of coelom, coelom और body cavity. Coelom भी कहते हैं इसको, और जो हमारे शरीर में खाली स्थान जिसे कहते हैं body cavity, ओके, खाली स्थान के आधार पर animals का डिवीजन कैसे हुआ है हम उसको पढ़ेंगे। ओके, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि coelom क्या होता है, इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। Okay, the coelom is characteristic feature of metazoans. Metazoans animal वो होते हैं जो यूकैरियोटिक होते हैं और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म को ही मेटाजोन्स कहते हैं। ओके, यूकैरियोटिक और मल्टीसेलुलर, यू एंड मल्टी।
और second number, the coelom is a body cavity, मैंने पहले ही बताया, found during the embryo development. जब भ्रूण का विकास होता है तो क्या होता है, थ्री जर्म्स लेयर फॉर्म होती है। उसी टाइम हमारी जो सीलोम होती है, body cavity होती है, वो फॉर्म होती है। Okay, the body cavity meaning, इसका क्या मीन होता है, फ्लूइड फिल, फिल स्पेस, एक ऐसा स्पेस जहाँ पे तरल पदार्थ भरा हुआ है और वो क्या करता है, तरल पदार्थ डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स को जब वो संकुचित होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होते हैं या फैलते हैं, तो उन्हें क्या करता है, एक प्रॉपर एकोमोडेशन डेट करता है, मतलब समायोजित करने का कार्य करता है। सेकंड है हमारा coelom is the space between body wall. Coelom क्या है, एक स्पेस है बॉडी वॉल और गट वॉल। गट वॉल मतलब होता है इंटेस्टाइन वॉल, मतलब आंत की दीवार। हमारे जो शरीर की दीवार होती है और जो आंत की दीवार होती है उसके बीच का जो स्पेस होता है ना, उसे सीलोम कहते हैं, और जो कि किससे लाइंड होता है, मीजोडर्मल एपिथेलियल से बना होता है। On the basis of nature of coelom, on the basis of nature of coelom, coelom presence और एब्सेंस, कुछ में प्रेजेंस भी होते हैं और कुछ में एब्सेंस होते हैं। Animal are classified are divided into following category. Different different category में उनके प्रेजेंस और एब्सेंस के आधार पर डिवाइड किया गया है। सबसे पहला है Acoelomates. ए मतलब ही होता है एब्सेंस, सीलोमेट मतलब सीलोम, जिसमें body cavity पूरे तरीके से एब्सेंट होती है या तो वो बहुत प्रिमिटिव होती है। ओके, सेकंड है हमारा Pseudocoelomate. Pseudocoelomate होता है जिसे कहते हैं फाल्स सीलोमेट, मतलब जिसमें सीलोमेट क्या होता है, सीलोम क्या होता है, फाल्स होता है, ट्रू नहीं होता, फाल्स सीलोम जिसमें पाया जाता है। ओके, झूठ में ही सीलोम, ऐसे केवल प्रिमिटिव टाइप का सीलोम कह सकते हैं, बनता है। इसके बाद है हमारा you coelom, coelomate, या इसे कहते हैं सीलोमेट ही केवल कहते हैं। ओके, कभी-कभी इसे केवल सीलोमेट ही कह देते हैं, सीलोमेट इतना यू नहीं लगाते, केवल सीलोमेट या you coelomate, जिसमें ट्रू सीलोम, you मतलब होता है ट्रू सीलोम, जिसमें सच मतलब रियल सीलोम पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं, body cavity पाई जाती है, उन्हें क्या कहते हैं, ट्रू सीलोम या Coelomates. जो हमारा Coelomates है वो डिवाइड है हीमोसीलोमेट, साइजोसीलो, साइजोसिलिक सीलोम या इंट्रोसिलिक सीलोम। ओके, तो सबसे पहले हम फिगर देख लेते हैं, इसमें पिक्चर में क्या है, Acoelomate जो होता है फ्लैट वॉर्म में पाया जाता है। जैसे फ्लैट वॉर्म का अगर हम एक सेक्शन कट करें तो उसमें क्या देखने को मिलता है, जो हमारी इक्टोडर्मल लेयर होती है या बॉडी कवरिंग होती है। इक्टोडर्मल लेयर मतलब जो हमारी बाह्य त्वचा होती है, आप जो अपने शरीर को टच कर सकते हैं उस वाली त्वचा को कहते हैं इक्टोडर्मल लेयर।
ओके, इसके बाद जो मीजोडर्मल लेयर होती है जिसमें टिश्यू फॉर्म होता है, और मीजोडर्मल लेयर जो मध्यस्थ स्तर की ले-, लेयर होती है। ओके, इसके बाद डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, इसमें कहीं पर भी आपको body cavity नहीं दिख रही है, कहीं पर भी खाली स्थान नहीं दिख रहा है। Ectoderm, then mesoderm, then direct endoderms. Okay, then आ जाते हैं हम लोग Pseudocoelomate. Pseudocoelomate में क्या देखने को मिलता है? सबसे पहले हमारा इक्टोडर्म होता है, बॉडी कवरिंग होती है, ये रहा। Then हमारा होता है मीजोडर्मल लेयर रहा, ये रहा। Then हमारा स्यूडोसीलोम बनता है जो कि फॉल्स सीलोम होता है, वो बनाता है। इसके बाद फिर इक्टोडर्म होता है। ओके, ये निमेटोड्स में पाए जाते हैं, वो फ्लैटवर्म्स है जिसे एस्केहेलमिन्थीस का मेंबर है ये। इसके बाद Coelomates या यूसीलोमेट्स में क्या होता है, एनिलिड्स में देखते हैं, ये इसमें बॉडी कवरिंग पाई जाती है, इक्टोडर्मल लेयर, then tissue पाई जाती है जहाँ पे फॉर्म होता है मीजोडर्मल लेयर, ये परफेक्ट दिख रहा है एकदम प्रॉपर, <coughs> ये मीजोडर्मल लेयर है। ओके, सॉरी सीलोम बनाता है, ये परफेक्ट एक सीलोमिक कैविटी बनाता है व्हाइट कलर का, जो मैं रेड बना दे रही हूँ, उसे मैं क्लीन कर देती हूँ। ये परफेक्ट रेड कलर का आपको सीलोम दिख रहा होगा, उस, इस, सॉरी व्हाइट कलर का, व्हाइट कलर का सीलोम कैविटी दिख रही है। ओके, इसके बाद फिर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है। तो फिर इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। सबसे पहले हम लोग कवर करेंगे Acoelomate को। Acoelomate क्या होते हैं उनके बारे में जानेंगे। जो Acoelomate होता है ज्यादातर इनवर्टिब्रेट्स में देखने को मिलता है, up to the flatworms. Okay, flatworms में भी देखने को मिलता है। There is a no coelom, इसमें coelom प्रॉपरली एब्सेंट होता है। They are called as acoelomate. जैसा कि नाम से ही पता है, ए मतलब एब्सेंट, Coelomates मतलब सीलोम मतलब सीलोम, ओके, सीलोम मतलब body cavity प्रॉपरली एब्सेंट होती है। सेकंड हमारा इन फ्लैटवर्म्स। फ्लैटवर्म्स में क्या होता है, ये सेमी सॉलिड मीजोडर्मल टिश्यू बनाते हैं जो कि होल्ड करता है body organ, organs in in place. ये सी, अ, क्या बनाते हैं, मीजोडर्मल स्पेस बनाते हैं प्रॉपर, वो भी सेमी सॉलिड होता है जो कि पूरे स्पेस को कवर करता है। ये सीलोम बनाने के स्पेस नहीं देता है। इस एग्जाम्पल है इसका पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और प्लेटीहेलमिन्थीज। ये बहुत ही एग्जाम में पूछे जाते हैं, एक पर्टिकुलर एनिमल्स का नाम दे देंगे कि ये इस, ये Acoelomate है कि Coelomate है कि Pseudocoelomate है। ओके, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा कि जो पोरीफेर्स होते हैं वो Acoelomates होते हैं, जितने भी पोरीफेर्स होते हैं, सिलेंट्रेट्स होते हैं, टीनोफोर्स होते हैं और प्लेटीहेलमिन्थीज के मेंबर जो होते हैं वो Acoelomate कैटेगरी में आते हैं, उसमें coelom प्रॉपरली एब्सेंट होता है। नेक्स्ट आता है Pseudocoelomate. Pseudocoelomate कैटेगरी में कौन कौन आते हैं?
एस्केहेलमिन्थीस। प्लेटीहेलमिन्थीस के बाद जो हमारा फाइला आता है वो क्या है? एस्केहेलमिन्थीस। एस्केहेलमिन्थीस के जो मेंबर होते हैं उनमें सीडोसीलोम प्रेजेंट होता है, सीलोम प्रेजेंट होता है but only in partial lined by tissue derived from the mesoderm is called as pseudocoels or false coelom. इन्हें सीडोसील या फॉल्स सीलोम कहते हैं। So the round worms and pseudo round worm इसीलिए क्या होता है, सीडोसीलोमेट्स बोले जाते हैं। ओके, मीजोडर्मल पाउचेज प्रेजेंट होती हैं किसके बीच में? इक्टोडर्म और इंडोडर्म के बीच में मीजोडर्मल पाउचेज प्रेजेंट होती है, जो कि क्या काम करती है, एक सीडोसीलोमेट्स कैविटी फॉर्म करती है। ओके, जैसे कि बॉडी कवरिंग आप देख सकते हैं इक्टोडर्मल की है। देन मीजोडर्मल क्या बनाता है, एक पाउच बनाता है, किसके किसके बीच में, इक्टोडर्म और इंडोडर्म के बीच में एक पाउच बनाता है। और ये स्पेस जो दिख रहा है आपको, इसी को ही सीडोसीलोम बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं यूसीलोमेट। यूसीलोमेट किसे बोलते हैं? यूसीलोमेट क्या होते हैं? From annelids to mammals. Annelids to mammals ये किसमें किसमें पाए जाते हैं? एनिलिड्स लेकर मैमल में, मैमल्स में body cavity is present, इनमें body cavity प्रॉपरली प्रेजेंट होती है between the mesodermal peritoneal layer में। मीजोडर्मल पेरिटोनियल मतलब होता है एब्डोमिनल के लेयर में। ओके, एब्डोमिनल लेयर में पेरिटोनियल, उसी को लेयर कहते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे पेरिटोनियल कैविटी है, इसी को एब्डोमिनल के बीच में बनता है। Okay, there are parietal parietal peritoneum. Okay, parietal peritoneum outer side में होती है और विसरल पेरिटोनियम जो होती है इनर साइड में। देख सकते हैं ये पेरिटियल जो होता है, पेरिटियल प्रोटोन, सॉरी, पेरिटो, पेरिटोनियम जो होता है, ये आप देख सकते हैं स्टमक, स्टमक के बीच में ये फॉर्म करता है पेरिटियल स्पेस, मतलब body cavity, मतलब बॉडी वॉल और स्टमक के बीच में एक स्पेस होता है, इसी को कहते हैं पेरिटोनियल, पेरिटियल पेरिटोनियम। ओके, इसे पार्श्विक पेरिटोनियम भी कहते हैं हिंदी में। इसके बाद विसरल पेरिटोनियम क्या होता है, ये जो पीछे का भाग होता है स्टमक के, इसके बीच के स्पेस को, किसी भी पर्टिकुलर आर्गन के बीच के स्पेस को, वॉल, बॉडी वॉल और उस ऑर्गन के वॉल के, के बीच के स्पेस को क्या कहते हैं, उसी को में सीलोम फॉर्म होता है। ओके, उसी क्या कहते हैं, सीलोम कहते हैं। So there these are called as true coelomate and eucoelomate, इसीलिए इन्हें क्या कहते हैं, ट्रू सीलोमेट्स या यूसीलोमेट्स कहते हैं। Coelomates फर्दर डिवाइडेड, जो Coelomates होते हैं ये फिर से डिवाइडेड होते हैं on the basis of embryonic development के आधार पर, ये फिर से डिवाइडेड होते हैं प्रोटोस्टोम और ड्यूटेरोस्टोम में। किसके बेसिस पर, डिफरेंट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के आधार पर।
The process of coelom formation, इनमें जो सीलोम फॉर्मेशन का प्रोसेस होता है वो भी डिफरेंट डिफरेंट होता है। जो प्रोटोस्टोमियम में डिफरेंट होता है सीलोम फॉर्मेशन के जो प्रोसेस होता है, और जो ड्यूटेरोस्टोम होता है इनमें सीलोम फॉर्मेशन का जो प्रोसेस होता है वो अलग तरीके का होता है। ओके, तो इसका जो यू यूसीलोमेट्स का जो एग्जाम्पल है वो क्या है? Annelids, arthropods, mollusc, echinoderms, dermata, hemichordata and chordata. Okay, मतलब जितने भी इनवर्टिब्रेट्स टाइप के होते हैं एनिमल, जैसे कि पोरीफेरा से लेकर प्लेटी हेलमिन्थीस तक वो Acoelomates में आते हैं। एस्के हेलमिन्थीस बीच का मेंबर Pseudocoelomates में आता है। इसके बाद एनिलिड्स से लेकर कार्डेट तक कितने किसमें आते हैं? Coelomates में आते हैं। हीमोसीलोमेट्स किस क्या होता है? हीमो मतलब हीम से ही पता चल रहा है, ब्लड, क्या ही हीमोलिम्फ, हीमोलिम्फ टाइप का एक ब्लड पाया जाता है, हीम सीलोम, जो ब्लड के बीच में सीलोम बनाता है, हीमोलिम्फ के बीच में जो सीलोम बनाता है किसमें? आर्थ्रोपोड और मोलस्क में, जो उनके ब्लड्स के बीच में स्पेस बनता है। Okay, in arthropods and molluscs true coelomes is reduced and body cavity is pseudocoel. इनमें जो ट्रू सीलोम होता है वो रिड्यूस हो जाता है। ओके, वो क्या, और इनकी जो body cavity बना क्या बनाती है? स्यूडोसीलोम बनाती है। Okay, with blood, blood is called as haemocoel, जिस जिसके कारण इसमें ब्लड प्रेजेंट होता है, जिसके कारण इसे क्या कहते हैं? हीमोसील बोलते हैं। Okay, the circulate circulatory blood in haemocoel is known as, इनमें जो ब्लड पाया जाता है उसे क्या कहते हैं? हीमोलिम्फ। ये क्या कार्य करते हैं? ट्रांसपोर्ट ऑफ न्यूट्रिएंट का, hormones and help in the excretion of waste product. Okay, cockroach belonging to the phyla of arthropods and pili belonging to the mollusc. Any animals is called as haemocoelomates. ये सारे animals हीमोसीलोमेट्स कहलाते हैं। मतलब इसमें जो हीमोसील जो होता है वो फॉर्म होता है किसके किसके आ, किसके आर्थ्रोपोड्स में जो ट्रू सीलोम होता है जब रिड्यूस हो जाता है तो क्या बनाता है? स्यूडोसील बनाता है, जिसके कारण इनमें जो ब्लड होता है विथ ब्लड के साथ स्यूडोसील बनाता है। इसमें इस तरीके के ब्लड सेल्स को क्या कहते हैं, मतलब इस तरीके के कैविटी को क्या कहते हैं? हीमोसील। और ये जो सर्कुलेशन होता है ये कैसे होते हैं? ब्लड सर्कुलेशन के साथ फ्लो करती हैं। और ये जो हीमोसील होते हैं इन्हें क्या कहते हैं? हीमोलिम्फ भी कहते हैं।
अब आ जाते हैं साइजोसिलिक सीलोम। साइजोसिलिक सीलोम क्या होती है, सिंपल जान लो, ये जब मीजोडर्मल स्प्लिट होती है, जो हमारी मीजोडर्मल सेल होती है जब वो स्प्लिट हो जाती है, डिवाइड हो जाती है, तो क्या बनाती है, साइजोसिलिक सीलोम बनाती है। और ये जो होता है साइजोसिलिक सीलोम, इस यही एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के आधार पर जो हमारा प्रोटोस्टोमियम स्टोम होता है उसी में साइजोसिलिक सीलोम पाया जाता है, और जो ड्यूटेरोस्टोम होता है उसमें इंटेरोसिलिक सीलोम पाया जाता है। ओके, तो हमारा जो Coelomates है वो टू में डिवाइडेड है, किसमें, साइजोसिलिक सीलोम और इंटेरोसिलिक सीलोम। और जो हमने हीमोसिलिक सीलोम पढ़ा वो केवल एक नॉलेज के लिए पढ़ा अच्छे से कि किसमें पाया जाता है। Body cavity form splitting of mesoderm, mesoderm के स्प्लिट पे बना बनता है। ओके, इसमें एनिलिड्स, ऑर्थोपोड और मोलस्क ये तीनों में बनता है। ओके, जब मीजोडर्मल स्प्लिट होती है तो क्या बनाता है, साइजोसिलिक सीलोम। जैसा कि देख सकते हैं ये ब्लास्टुला है, जब ब्लास्टुला से क्या किसमें जाता है, ये ब्लास्टुला सेल जो होती है ये मीजोडर्म यहाँ पे बनाती है और ये ब्लास्टोपोर बनाता है। ब्लास्टुला किसमें बनाता है, ये थोड़ा सा टर्न होके क्या बनाता है, ब्लास्टोपोर बनाता है, कैविटी फॉर्म करता है एक तरीके की, जिससे बाद में ये कैविटी फॉर्म हो जाती है और इसे अर्केंटेरन कैविटी कहती हैं। और ये जो छोटा सा मीजोडर्म दिख रहा है ये एक लॉन्ग लॉन्ग साइड का मीजोडर्म हो जाता है, यही मीजोडर्म बाद में डिवाइड हो जाता है टू पार्ट्स में। इसी, इसी को क्या कहते हैं, मीजोडर्मल स्प्लिट डिवीजन। ओके, और ये क्या फॉर्म करता है, इसका जो ब्लास्टोपोर होता है, मीजोडर्मल स्प्लिट होती है, इसका जो ब्लास्टोपोर होता है क्या फॉर्म करता है, माउथ फॉर्म करता है। ओके, और जो ड्यूटेरोस्टोम होता है उसमें ब्लास्टोपोर जो होता है वो अपर साइड में अर्केंटेरन कैविटी क्या होती है, एक जिगजैग टाइप में एक मोशन करके बनाती है, और आर्केंटेरन कैविटी एक पाउच में फॉर्म हो जाती है, एक सीलोम बनाती है। ओके, और यहाँ पे भी फिर से ब्लास्टोपोर जो होता है क्या बनाता है, एनएस फॉर्म करता है। दोनों में यही डिफरेंस है। तो इसमें देख लेते हैं, उसमें क्या था, मीजोडर्मल स्प्लिट से बनता है, इसमें क्या है, body cavity form form formed from the intron of gastrulation. Intron of gastrulation का मतलब होता है जब गैस्ट्रुलेशन कंप्लीट हो जाता है। ओके, गैस्ट्रुलेशन मतलब जब गैस्ट्रुलेशन पीरियड हो जो होता है हमारा कंप्लीट हो जाता है, तब क्या फॉर्म होता है, इंट्रोसिलिक कैविटी फॉर्म होती है। ये किसमें देखने को मिलता है, इकाइनोडर्म्स और कार्डेट्स में देखने को, को मिलती है। देख सकते हैं रेडियल सिमेट्री डायरेक्ट आ गई, रेडियल, रेडियल क्लीवेज हो गया। इसके बाद ये क्या हो गया, ये मीजो सीलोम फॉर्म हुआ, किसमें, मीजोडर्म में। Mesoderm enterocoelic cavity sorry archenteron cavity से मिलके एक क्या बनाता है, सीलोम बनाता है। इसके बाद ये सीलोम क्या डिवाइड होकर एनएस पार्ट बनाता है। इसमें ब्लास्टोपोर क्या बनाता है, एनएस पार्ट बनाता है।
दोनों में सिर्फ इतना डिफरेंस है, उसमें मीजोडर्मल स्प्लिट पाया जाता है, इसमें इंट्रॉन ऑफ गैस्ट्रुलेशन पाया जाता है। ओके, डिफरेंस देख देख लेते हैं ब्लास्टो ब्लास्ट प्रोस्टोम में और ड्यूटेरोस्टोम टाइप की कैविटी में क्या होता है। जो इसमें एट सेल मारूला स्टेज जो होती है, मारूला स्टेज इसमें कैसी होती है, स्पाइरल और डिटरमाइन होती है, निश्चित होती है। ओके, इसमें जो एट सेल मारूला स्टेज होती है कि क्या होती है, रेडियल और इंटरमीडिएट मध्यस्थ में होती है। क्लीवेज इसमें कैसे होता है। इसके बाद इसमें सीलोम कैसा पाया जाता है, सीलोम फॉर्मेशन कैसे होता है। इसमें जो सीलोम फॉर्मेशन होता है वो सॉलिड मॉस से जो होता है, जो सॉलिड मॉस होता है मीजोडर्म का, वो स्प्लिट होकर सीलोम बनाता है। ओके, और इसमें इंट्रोसिलिक कैविटी में क्या होता है, एक फोल्ड बनाता है। आर्किंटेरियन कैविटी क्या है, एक फोल्ड बनाती है मीजोडर्म के साथ मिलकर, और इसी फोल्ड के थ्रू ही एक मीजोडर्मल कैविटी बनती है, सॉरी body cavity बनती है, सीलोम फॉर्म करता है। कौन, मीजोडर्म टर्न होके। ओके, इसके बाद फेथ ऑफ ब्लास्टोपोर दो, दो, दोनों का जो ब्लास्टोपोर का जो वर्क होता है, आगे क्या बनाता है, इसमें माउथ बनाता है ब्लास्टोपोर, उसमें ड्यूटेरोस्टोम में एनस बनाता है। थोड़ा सा लास्ट में हम देख लेते हैं इसका Acoelomates, Pseudocoelomate और सीलोमेट का आउटलाइन क्या होती है। जो Acoelomates होते हैं वो पोरीफेरा से लेकर प्लेटीहेलमिन्थीस तक पाए जाते हैं, और इसमें जो मूवमेंट में हेल्प करता है सीलिया वगैरह हेल्प करता है। और इनकी जो साइज होती है प्लानेरिया की अगर देखा जाए तो प्लानेरिया में थ्री टू फिफ्टीन मिनट की सॉरी मिलीमीटर की होती है। और सेक्शन स्ट्रक्चर इसका देख सकते हैं, ये body cavity फॉर्म होती है, इनमें body cavity बिल्कुल नहीं फॉर्म होती। ओके, बॉडी कवरिंग होती है, टिश्यू मेसोडर्मल टिश्यू होता है, डायरेक्ट इंडोडर्म फॉर्म होता है। ओके, और ये फ्लैट फॉर्म है। इसके बाद Pseudocoelomates में जिसे नीमेटोड्स कहते हैं, इसमें क्या होता है, मूवमेंट कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्शन होता है और एक्सपेंशन होता है। मतलब जैसे आपने उसको देखा होगा, केचुए को देखा होता होगा, उसकी बॉडी पूरी पहले कॉन्ट्रैक्ट होगी then expanse होगी। इस ऐसे ही इसमें क्या होते हैं, मूवमेंट्स होती है। और इनका जो रेंज होता है वो zero point three M M to zero point eight metre का होता है। एनिलिड्स में डिवीजन जो होता है इसमें ट्रू सीलोम पाया जाता है, सॉरी फाल सीलोम पाया जाता है। आप देख सकते हैं व्हाइट कलर का छोटा सा पार्ट पाया जाता है, फाल सीलोम एक रिज टाइप में बनाता है। Coelomates में क्या होता है, ये contraction and expansion along the body, ये इसमें भी जो एनिलिड्स होते हैं इनमें कॉन्ट्रैक्शन और वही एक्सपेंशन बॉडी के थ्रू होता है। और इनमें जो लेस देन वन मिलीमीटर और लेंथ जो होती है थ्री एम एम की हो सकती है। ओके, इसमें प्रॉपर देखने को ट्रू सिलोम्स देखने को मिलते हैं, ये एनिलिड्स है। ओके, तो ये हमारा इसका फंक्शन देख लेते हैं, सॉरी Function part देख लेते हैं, coelom का क्या फंक्शन होता है बॉडी में और body cavity का हम, हमारी जो क्यों ये फॉर्म होती है, क्यों इसका, इसकी जरूरत है। ओके, इसको देख लेते हैं। तो ये क्या करता है, ये मैंने एक एग्जाम्पल केवल दिया है। ओके, इसके बारे में हम नहीं पढ़ रहे हैं, बोन्स के बारे में, हम केवल एक ल्यूब्रिकेंट का एग्जाम्पल लिए हैं। ओके, तो coelom are maintain shape of the body. Coelom सबसे पहले क्या करता है, एक बॉडी को प्रॉपर शेप बनाने में मदद करता है। ओके, और क्या करता है, एक वर्क ल्यूब्रिकेंट का वर्क करता है। ल्यूब्रिकेंट जो होता है, जो बॉडी में जगह जगह पे ल्यूब्रिकेंट होता है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे, अरे पेन कहाँ चली गई, यहाँ पे देख सकते हैं एक ल्यूब्रिकेंट पाया जाता है जिसे कहते हैं, ओके, इस ये जो होता है ल्यूब्रिकेंट जो होता है ये हेल्प करता है इसमें घर्षण कम हो ताकि, ताकि ये एक दूसरे से लड़े कम, ये जो वॉल है इसकी, ओके, जो इसकी एक दूसरे की वॉल है, मतलब ये, ये पहली वाली वॉल और जो नीचे वाली वॉल है वो एक दूसरे से ठीक लड़े ना, इसीलिए ये वॉल बनाई जाती है। ओके, जैसे देख सकते हैं ये पहली वॉल इसका और इसका, ओके, ये दोनों वॉल लड़े ना, इसलिए इसमें एक, एक तरीके का क्या बनता है, एक ल्यूब्रिकेंट यूज होता है। ओके, जिसे कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। ओके, जो इसमें ल्यूब्रिकेंट यूज होता है उसे कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। लेकिन अगर ये साइनोवियल फ्लूइड कम हो जाता है तो क्या करता है, हमारी जो, अ, गांठें होती हैं दर्द करने लगती हैं और घर्षण करने लगती हैं, आवाजें करने लगती हैं। ओके, तो जैसे कि आप देखते होंगे कब्जा दी, आ, कब्जा देखा होगा, आ, दरवाजे पे लगा होता है, अगर वो उसमें प्रॉपर ऑयलिंग वगैरह ना की जाए तो वो धीरे धीरे आवाजें करने लगता है, जंक उसमें पड़ आ जाती है। वैसे ही इस ल्यूब्रिकेंट भी वर्क करता है। ओके, तो कहीं कहीं पर ये जो coelom होती है कैसा वर्क करती है, ल्यूब्रिकेंट का वर्क करती है। क्या रिड्यूस करती है, फ्रिक्शन रिड्यूस करती है। Arises as the result of contract, uh, constant movement, जो कि कांस्टेंट मूवमेंट के कारण एराइज होता है। और क्या कहते हैं, शॉक ऑब्जर्वर। शॉक ऑब्जर्वर मतलब जो चोट का अवशोषण करती है, चोट मतलब आघात कोई लग जाए, कोई चोट लग जाए, उसको ऑब्जर्व करने का करते हैं। Protect from any kind of mechanical shock, किसी भी मैकेनिकल शॉक से भी, चोट से भी बचाती है। And give more flexibility to the body organ, और बॉडी ऑर्गन को मोर फ्लेक्सिबल बनाती है। To move and protect from any damage of minor bent and cushioning the internal organs, और जो हमारे इंटरनल ऑर्गन को एक गद्देदार बनाती, गद्दा प्रोवाइड करती है, मतलब एक कुशन प्रोवाइड करती है, ऐसा स्पेस बनाती है।
नेक्स्ट क्या है? Coelomic fluid act as a hydrostatic skeleton. जो सीलोमिक फ्लूइड होता है एक हाइड्रोस्टैटिक मतलब जल फैलाव की तरह काम करता है, जल स्थैतिकी की तरह का वर्क करता है। ओके, द्रव स्थैतिकी जिसे कहते हैं। Okay, skeleton which help in locomotion, जो कि लोकोमोशन में हेल्प करता है। Soft body bodied animals, soft bodied animals में गिव डिफाइन डिफिनिट शेप, और उन्हें एक डिफिनिट शेप प्रोवाइड करता है। Contracting of muscles can push against the coelomic fluid because the coelo, because the coelomic pressure. अगर जो हमारा जैसे कि आप किसी थाली में पानी भर के रख दें और दूसरी थाली से उसे पुश करें तो वो क्या होता है, पानी अपवर्ड डायरेक्शन में आता है। तो वैसे ही क्या होता है, जो फ्लूइड प्रेशर के कारण क्या होता है, जो मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट होती हैं तो उसमें जो फ्लूइड प्रेशर के कारण क्या होती है, सीलो, वो against coelomic fluid against work करता है उसके कॉन्स्ट्रक्टिव मसल्स की। ओके, नेक्स्ट हमारा the they support the immune system. वो क्या करती है, इम्यून सिस्टम को सपोर्ट करती है by the initiating humoral immune system. Humoral immune system क्या कहती है, एंटी, एंटीबॉडी मीडिएटेड इसे कहते हैं, antibody mediated immune, okay, immune system. Antibody इसका सेकंड नाम है antibody body mediated immune system, जो कि एंटीबॉडी से फॉर्म होता है। ओके, एंड फैगोसिटिक, फैगोसिटिक मतलब क्या होता है, जो कि बेकार सेल्स जो हमारी बॉडी में फॉर्म हो जाती हैं या बेकार कोशिकाओं को कोई एंटी, एंटीजन हमारी बॉडी में कोई एंटी, हो गया या कोई बैक्टीरिया, कोई ऐसा जो फॉरेन सेल्स हमारी बॉडी में जब इंटर कर जाती हैं तो क्या करता है ये फैगोसिटिक मतलब उनको खाने का काम करता है। ओके, उन्हें खा जाता है, तो इसीलिए इसे फैगोसिटिक कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा the coelomic fluid also help in gas exchange. और जो सीलोमिक फ्लूइड होता है किसमें हेल्प करता है, गैसों को आदान प्रदान में और ट्रांसफर ऑफ न्यूट्रिएंट और न्यूट्रिएंट के ट्रांसफर में एंड एंड वेस्ट प्रोडक्ट और वेस्ट प्रोडक्ट को के ट्रांसफर में मतलब रिमूवल में। Coelomes gives the extra space. Coelom क्या करता है, एक प्रॉपर एक्स्ट्रा स्पेस प्रोवाइड करता है हमारी बॉडी में कि अगर कहीं पर भी हमारी बॉडी में कुछ एडजस्ट करना हुआ तो वो प्रॉपर उठने बैठने या कुछ खाने पर प्रॉपर एक स्पेस प्रोवाइड करता है। जैसे कि ब्लड जब पंप करता है या जब बूम होता है, वुमेन प्रेग्नेंट होती है, तो प्रॉपर एक स्पेस और कैविटी प्रोवाइड करता है उस चीज के लिए। By organ to develop the function, जैसे एग्जांपल में हो गया pumping action of the heart, caring a child in the womb, okay, possible due to the coelom. Coelom के कारण ही ये सब पॉसिबल है। ओके, द सीलो, सीलोमेसिस्ट जो सेल होती हैं वो क्या करती हैं, फ्रीली फ्लोट होती रहती हैं। ओके, और जो कभी-कभी ये वॉल से अटैच होकर क्या किसकी सप, किसका सपोर्ट करती हैं, इम्यून सिस्टम का हमारे सपोर्ट करती हैं। ओके, तो ये हमारा हुआ सीलोम के बारे में।
तो हम लोगों ने coelom के बारे में कंप्लीट किया। तो कल मिलते हैं हम लोग इसी में एक नए क्लासिफिकेशन के साथ, जिसमें जर्म लेयर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे अच्छे से। तब तक के लिए बाय बाय। अगर मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching.